तो आप सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ, आप सभी स्टूडेंट के लिए इस वक्त की काफ़ी अच्छी अपडेट्स निकल कर आ रहा है। जी हाँ, पचास परसेंट आरक्षण को लेकर देखिए, छत्तीसगढ़ में सभी युवाओं के द्वारा भी प्रदर्शन किए जा रहे हैं फिफ्टी परसेंट आरक्षण को लेकर के जल्द ही पचास परसेंट आरक्षण हो और पचास परसेंट आरक्षण पर ही नई भर्ती निकाला जाए। देखिए, आरक्षण कितना भी हो, चाहे छिहत्तर परसेंट हो, चाहे बहत्तर, चाहे अंठावन, चाहे फिफ्टी परसेंट, अगर आपको जॉब मिलना रहेगा तो आपको ज़रूर मिलेगा। अगर सौ परसेंट भी आरक्षण मिलेगा, जी हाँ मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ, अगर सौ परसेंट भी आरक्षण रहेगा, बहुत पोस्ट निकलेगा, फिर भी आपको जो है जॉब नहीं मिल पाएगा अगर आप तैयारी अच्छे से नहीं करेंगे तो। तो ऐसे में जो है सभी युवाओं के लिए यही सिर दर्द जो है बना हुआ प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहा है कि भर्तियाँ नहीं आ रही है। और जी हाँ, आप लोगों ने देखा होगा कि पिछले एक साल में सिर्फ पिछले साल पटवारी के दो हज़ार बाईस में जो है जनवरी फरवरी महीने में जो है निकला था, उसके बाद से जो है अब तक जो है छत्तीसगढ़ में किसी भी प्रकार की भर्ती नहीं हो पाया। और इस साल आपका जो है उनतीस जनवरी को ऐसा ही भर्ती परीक्षा का प्रीलिम्स हुआ है, उसका रिजल्ट आ चुका है, लेकिन मेंस के लिए किसी भी तरह से शेड्यूल जारी नहीं किया है एग्ज़ाम्स का। और आप सभी को बताना चाहता हूँ जो उन्नीस हज़ार पाँच सौ स्टूडेंट है और नौ सौ पचहत्तर पोस्ट के लिए बीस गुने स्टूडेंट का सिलेक्शन होना है, तो नौ उन्नीस हज़ार पाँच सौ स्टूडेंट का लिस्ट अभी जो मेरिट सूची मेरिट लिस्ट जारी कर रहे हैं वो भी सूची जो है किसी भी तरह से जारी नहीं किया गया है, जिसके वजह से छत्तीसगढ़ के सभी युवा, छत्तीसगढ़ के सभी बेरोजगार स्टूडेंट जो है बहुत ज़्यादा परेशान हताश नज़र आ रहे हैं। और उनका सिर्फ एक ही मांग है कि छत्तीसगढ़ में जल्द से जल्द फिफ्टी परसेंट आरक्षण हो, जल्द से जल्द जो है नई भर्ती जो है निकाला जाए। तो छत्तीसगढ़ में फिफ्टी परसेंट आरक्षण लागू S C S T O B C छात्रों के लिए जो है सबसे बड़ी खुशखबरी है और जल्द ही भर्तियां होगी, सरकार ने भी कहा, और लागू होगा जल्द ही फिफ्टी परसेंट आरक्षण, हाई कोर्ट का आदेश जारी। देखिए, बिलासपुर हाई कोर्ट ने तो उन्नीस सितंबर को ही आदेश दे दिया था कि छत्तीसगढ़ में जो है अंठावन परसेंट आरक्षण को निरस्त किया जाता है। और इसी के साथ जो है जब निरस्त हुआ अंठावन परसेंट आरक्षण, जब बिलासपुर हाई कोर्ट का निर्णय आया, निर्णय आया, इसी के साथ जो है अंठावन परसेंट आरक्षण निरस्त होने के बाद जो है छत्तीसगढ़ में फिफ्टी परसेंट आरक्षण जो है लागू हो गया। अगर सरकार उस टाइम चाहती, देखिए फिफ्टी परसेंट आरक्षण थे, अगर सरकार चाहती तो उस समय जो है आप सभी के लिए नई भर्ती जो है नई वैकेंसी जो है निकाल सकती थी, लेकिन सरकार के द्वारा किसी भी तरह से नई भर्ती, नई वैकेंसी, नई अपडेट्स जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए नहीं किया गया, जिसकी वजह से छात्रों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, छात्रों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है परेशानी जो है फेस करना पड़ रहा है। और एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा ये सभी प्रॉब्लम जो है फेस करना पड़ रहा है। और छत्तीसगढ़ में पचास परसेंट आरक्षण जो है जल्द ही लागू होगा। S C S T O B C छात्रों के लिए जो है सबसे बड़ी खुशखबरी है आप सभी स्टूडेंट के लिए।
जी हाँ, इसमें 50% आरक्षण में SC को 16% आरक्षण, ST को जो है 20% आरक्षण, OBC को 14% आरक्षण और EWS को जो है 10% आरक्षण का लाभ जो है इसमें मिलने वाला है। इसी के साथ जितने भी भर्ती परीक्षा जो रुकी हुई है, चाहे वो आपका सी जी पी एस सी पे सी जी पी एस सी का एग्ज़ाम्स का रिज़ल्ट की बात करें, जो प्रीवियस ईयर का रिज़ल्ट अभी रुका हुआ है उसका रिज़ल्ट अभी आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है जल्दी निकल कर आएंगे। तो देखिए, छत्तीसगढ़ में वैकेंसीज़ का दौर जारी है। ऐसा बात नहीं है कि वैकेंसीज निकल कर नहीं आएंगे, वैकेंसीज तो आएंगे, एक के बाद एक भर्ती निकल कर आएंगे। इसमें आपको टेंशन लेने की किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। वैकेंसीज, भर्तियाँ, अपॉर्चुनिटीज़ तो आप सभी स्टूडेंट के लिए आने वाला है। तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा किस तरीके से उठाते हैं। अगर तैयारी करोगे, मेहनत करोगे, तभी आपको आप जो इस अपॉर्चुनिटीज़ का लाभ ले पाएंगे, आप उन अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा जो है ले सकते हैं। तो छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण जो है लागू होने वाला है। तो जिस किसी भी स्टूडेंट को आवेदन करना है, तैयारी करना है, आप अच्छे से एफर्ट लगा के, फुल एफर्ट लगा के आप जो अच्छे से मेहनत कर सकते हैं और जल्दी छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण को लेकर निर्णय भी जल्द ही सामने निकल कर आएगा। और सरकार ने भी माना है कि छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण जो है लागू है और इसी के हिसाब से छत्तीसगढ़ में नई भर्ती जो है निकाले जाएंगे। तो जितना ज़्यादा हो सके आपको तैयारी करना है, जितना हो सके आपको जो है मेहनत करना है। जब आप अच्छे से तैयारी करोगे, जब आप अच्छे से मेहनत करोगे, उसी के अनुरूप आप लोगों को एक बेहतर, एक अच्छे रिजल्ट जो है मिल पाएगा। मेहनत नहीं करोगे तो किसी भी प्रकार की कोई भी कामयाबी, किसी भी प्रकार की कोई भी सक्सेस जो है आपको नहीं मिलने वाला। सब कुछ जो है कामयाबी आपके मेहनत के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो जितना हो सके तुम तैयारी करो, जितना हो सके तुम मेहनत करो। नेम फेम पैसा तभी मिलेगा आपको जब आप मेहनत करेंगे। जब आप मेहनत नहीं करेंगे तो आपको जो है किसी भी तरह से कोई भी कामयाबी, किसी भी तरह से कोई भी सफलता आपको नहीं मिलने वाला। जो सफलता आपको मिलने वाला रहेगा वो भी सफलता आपको कहीं हाथ नहीं आने वाला। तो छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण जो है आपका लागू हो सकता है और इसी के साथ छत्तीसगढ़ में नए नए भर्ती जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए नए नए वैकेंसी जो है निकल कर आ सकते हैं। तो ये सभी, इन सभी जो नए भर्ती होने वाले हैं, जो नए वैकेंसीज आने वाले हैं, आप इन सभी भर्ती परीक्षा की तैयारी जो है आप अच्छे से कर सकते हैं। जितना आपका तैयारी रहेगा, जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशन करेंगे, जितना ज़्यादा आप स्टडी करेंगे, आपके लिए उतने बेनिफिट्स होगा, उतने ही ज़्यादा बेहतर होने वाला, उतने ही ज़्यादा आपको जो है कामयाबी, उतने ही एक अच्छे से आपको जो है सक्सेस मिलने वाला है। तो जितना ज़्यादा तुम मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप पढ़ाई के लिए कॉन्शियस रहेंगे, अपने ऊपर भरोसा करेंगे, खुद के ऊपर बिलीव करेंगे, उतना ही आप लोगों को कामयाबी मिलेगा, उतना ही आप लोगों को जो है सक्सेस जो है मिलेगा। और यकीन मानिए आपको सक्सेस जो है डेफिनेटली मिलेगा। सक्सेस आज नहीं तो कल आपकी ज़िंदगी जो है ज़रूर बदलेगा। बस आपको उस कामयाबी को पाने के लिए, उस सक्सेस को पाने के लिए, उस सफलता को, उस शोहरत को पाने के लिए आपको जो उस नेम फेम पैसा के लिए आपको जो है हर रोज़ जो है तैयारी करना होगा। जितना हो सके तुम तैयारी करो, जितना हो सके तुम मेहनत करो।
क्योंकि कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के लिए, कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स में एक अच्छा एक बेहतर नंबर लाने के लिए सिर्फ एक ही बार मेहनत करना होता है। अगर आपने एक बार अच्छे से तैयारी कर लिया, एक बार मेहनत कर लिया, एक ही बार स्टडी करने की ज़रूरत है, फिर आपका सिलेक्शन जो है हो जाएगा। तो जल्द ही 50% आरक्षण को लेकर जो है काफ़ी महत्वपूर्ण जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए भर्ती काफ़ी महत्वपूर्ण जो है अपडेट्स आप सभी स्टूडेंट के बीच में निकल कर आने वाला है। तैयारी बस अपना अच्छे से रखना, जितना आपका तैयारी रहेगा कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन भी उतनी अच्छे से कर पाएंगे और उतने ही ज़्यादा आप जो है कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स में जो है एक अच्छे एक बेहतर नंबर जो है आप ला सकते हैं। और कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, कोई भी चीज़ दिक्कत देने वाला आपको बिल्कुल नहीं है ज़िंदगी में, अप्स एंड डाउन्स तो आते रहते हैं। तो आप इन सभी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी, बस अपना तैयारी आप जो अच्छे से रखिए। कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है होने वाला है, तो जितना ज़्यादा हो सके मेहनत करो, जितना ज़्यादा हो सके तैयारी करो। जितना तुम तैयारी करोगे, जितना तुम मेहनत करोगे, सक्सेस उतने ही मिलेगी, कामयाबी जो है उतना ही मिल पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण लागू होगा। S C S C S T O B C छात्रों के लिए जो है सबसे अच्छी खुशखबरी है और जल्द ही भर्तियां आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है होने वाला है। तो कोई भी अपडेट्स आएगा तो ज़रूर बताऊंगा। सो आप लोगों से यही बस बोलना चाहता हूँ कि वीडियोस को शेयर ज़रूर कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों तक भी नए नए वीडियो जो है, नए नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड वीडियोस मिल सके और वो सभी स्टूडेंट भी नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज, नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड उन्हें जानकारी मिल पाए। और जल्द ही छत्तीसगढ़ में आप सभी स्टूडेंट के लिए टीचर्स के भी भर्ती होने वाला है और ख़ास तौर पर जो बी एड डी एल एड वाले स्टूडेंट के द्वारा प्रदर्शन किए जा रहे हैं, आपका प्रदर्शन रंग लाएगा और आपको सफलता जो है ज़रूर मिलेगा। बस उस सफलता को पाने के लिए थोड़ा सा इंतज़ार आपको करना होगा और अगर आप थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं तो आपको डेफिनेटली सक्सेस जो है मिल पाएगा। सब कुछ मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है, मेहनत करोगे तो सफलता ज़रूर मिलेगा, आज नहीं तो कल ज़रूर मिलेगा।